दोस्तों, मैं रोहन स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल Learners Fellow पे। अगर आप TRANSLATOR EXAM से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म है। देखिए, अभी हमारी सीरीज चल रही है antonym, synonyms, one word substitution और इडियम फ्रेज की। रोज़ पर डे एक एक वीडियो आ रही हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं और प्रैक्टिस अपनी और अच्छी कर सकते हैं। आज वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का डे टू है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लो-, और लोगों तक भी शेयर करें ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। प्लेलिस्ट में ढेर सारे वीडियोज़ हैं, पर डे एक वीडियो आ रही है हर एक सीरीज़ की, तो आप अपनी तैयारी और अच्छी कर सकते हैं। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का आज दूसरा दिन है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उम्मीद है कि पहला वीडियो आपने देखा होगा, नहीं देखा तो आप जाके देख लीजिए प्लेलिस्ट में जाके, पिछला रिवीजन करते रहिएगा। चलिए आज देखिए, पहला है हमारा study of oceans and their phenomena. जब हम ओशन के बारे में पढ़ते हैं या उससे रिलेटेड जो कोई पढ़ाई करते हैं, ठीक है, यानी समुद्र के बारे में अगर पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है, महासागर के बारे में, उसके रिलेटेड पढ़ाई जो अगर की जाती है जो सी ओशन से रिलेटेड होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? ओशनोग्राफी, समुद्र विज्ञान। क्या बोलते हैं? देखिए ओशन हो गया, ओ सी ए एन, फिर O G R A P H Y. हम स्पेलिंग भी साथ साथ देखते चलेंगे क्योंकि पेपर में आपके ये भी आता है कि which one of this is misspelled, कौन सा गलत लिखा गया है। चार में से आपको एक गलत स्पेलिंग चूज करना है, तो आपको सही स्पेलिंग आना बहुत ज़रूरी है। तो पहला क्या हो गया कि study of oceans and their phenomena, ocean या उससे संबंधित जो पढ़ाई है उसके लिए क्या है? ओशनोग्राफी, है ना, समुद्र विज्ञान, ध्यान रहेगा। सेकेंड है स्टडी ऑफ लॉ, जो लॉ की पढ़ाई करते हैं, बी ए एल एल बी करते हैं, एम ए एल एल बी करते हैं ना, इस तरह की पढ़ाई जो स्टडी ऑफ लॉ, लॉ की पढ़ाई को क्या कहा जाता है? नोमोलॉजी। कुछ टर्म्स हैं आपको ध्यान रखने पड़ेंगे, ये बार बार प्रैक्टिस से आएंगे। जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इसका PDF Telegram channel Learners Fellow से ज्वाइन करके उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। पर डे जो वीडियो का पीडीएफ है वहाँ पे डाला जाता है। तो आप क्या करिएगा, इस भाग को मोबाइल में हाथ से ढक लीजिएगा या प्रिंट निकालिएगा तो, और सिर्फ आप मन में ये पढ़िएगा स्टडी ऑफ लॉ, तो अपने आप फिर मन में आंसर खुद से कीजिएगा या बोल के नोमोलॉजी। फिर जैसे कि स्टडी ऑफ ओशंस, फिर खुद से आंसर करिएगा ओशनोग्राफी, और इसको लिखा भी करिए, ठीक है। ये क्वेश्चन बस देखिए और कॉपी में इसका स्पेलिंग के साथ लिखा करिए, इससे आपकी तैयारी और अच्छी होगी। तो स्टडी ऑफ लॉ क्या है? नोमोलॉजी। स्टडी ऑफ लॉ को क्या बोलते हैं? नोमोलॉजी। नोमोलॉजी का मतलब विधि विज्ञान। टर्म्स के भी हिंदी आप देखते चलें। देखिए लॉ को क्या कहते हैं? विधि, क्योंकि आपके ट्रांसलेशन में ये काम आएगा, चाहे आप DRDO के translator, KVS translator, PATNA HIGH COURT का एग्जाम अभी आने वाला है TRANSLATOR का, एटॉमिक मिनरल डिपार्टमेंट का TRANSLATOR, बहुत सारी वैकेंसी आई हैं और आती रहेंगी। ये वीडियो आज नहीं, आज से दो साल, चार साल, पाँच साल, दस साल कभी भी देखेंगे तो भी आपको इंपॉर्टेंट रहेगी, या जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है।
स्टडी ऑफ लॉ हो गया, नोमोलॉजी विधि विज्ञान। थर्ड, स्टडी ऑफ फॉसिल्स। देखिए फॉसिल्स क्या होता है, जो जमीन के अंदर हमारी जो फॉसिल फ्यूल्स हैं, यानी कि जिससे हमें ईंधन प्राप्त होता है, है ना, वो उसको बोलते हैं फॉसिल्स। तो उसके स्टडी को क्या बोलेंगे? प्लांटोलॉजी। क्या बोलेंगे? प्लांटोलॉजी। ठीक है, प्लांट से रिलेटेड ध्यान रखिएगा कि जब प्लांट ही, पेड़ पौधे जब बहुत दिनों तक पेड़ ज़मीन के अंदर गड़े हुए रह जाते हैं वोल्केनिक इरप्शंस के कारण, या इस तरह से जब होता है कई सालों, हजारों सालों तक, तो वो फॉसिल्स बन जाते हैं। तो इसी के स्टडी को, फॉसिल्स के स्टडी को क्या बोलते हैं? जीवाश्म विज्ञान। ठीक है, पैलेंटोलॉजी। नेक्स्ट है हमारा study of ancient things like tombs, buried towns. देखिए बहुत से, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आप पढ़ेंगे, जैसे शहर जो अब नहीं है, पहले हुआ करते थे, वैसी जो है इमारतें या वैसे शहर जो पूरे अब ज़मीन के अंदर हैं, खंडर हैं, अवशेष जिसके मिलते हैं, है ना, तो आर्कियोलॉजी, पुरातत्व विज्ञान कहते हैं। आर्कियोलॉजिकल टीम सर्वे करती रहती है, ढूंढती रहती है, कहीं पे कुछ मिलता है, कहीं पे सिंधु घाटी सभ्यता का कोई घड़ा मिला, कहीं पे घोड़े की नाल मिली, है ना। तो इस पढ़ाई को क्या बोलते हैं? आर्कियोलॉजी। स्पेलिंग ज़रा ध्यान रखिएगा, R A R C H A R K eology, E O L O G Y, ऐसे बोल बोल के लिखिएगा, आपको याद रहेगा। नेक्स्ट है हमारा strong desire for food wealth. अगर कोई इंसान खाना या संपदा, संपत्ति चाहे, काफ़ी ज़्यादा चाहे, चाहना तो ठीक है, अच्छी बात है, चाहना भी चाहिए, नहीं तो मेहनत आदमी नहीं करेगा, लेकिन जब आप किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा चाहने लगते हैं ना, स्ट्रॉन्ग डिज़ायर, बहुत ज़्यादा लालसा आपकी बढ़ जाए किसी के प्रति, धन के प्रति, संपत्ति के प्रति, आ, या कहते हैं खाने के प्रति, तो ग्रीड कहते हैं। जैसे आपको एक मैंगो दिया गया, आप सोच रहे हैं कि पांच मैंगो मिल जाता कितना अच्छा रहता, तो ये आपका लालच है, ग्रीड है। क्या है? G R double E D, लालच या लोभ कहते हैं इसको, ठीक है। फिर है नेक्स्ट है strong dislike between two persons. Dislike मतलब घृणा, क्या बोलेंगे इसको, ऐसे घृणा। जब दो लोगों के बीच में घृणा हो, एक दूसरे से नफरत करें जब दो लोग, है ना, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिसलाइक हो, दो लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा घृणा हो, तो उसको क्या बोलेंगे? एंटीपैथी। इंग्लिश में क्या बोलते हैं उसके लिए वर्ड आता है A N T I anti P A T H Y, antipathy, ठीक है, जिसको हिंदी में घृणा कहते हैं। क्लियर है? एंटीपैथी नहीं कहते हैं ये हमारे एंटी में चल रहा है, मतलब विरोध में, तो जब कोई विरोधी होता है तो उससे हम घृणा करते हैं। नेक्स्ट है stream flowing into another big river. जैसे मान लीजिए गंगा जा रही है, है ना, छोटी छोटी नदियां जो हैं वो दो चार शहर को ऐसे क्रॉस करते हुए उसमें मिलती चली जाती है ना, सहायक नदियां जिसको कहते हैं। तो बड़ी नदियों में जब कोई छोटी नदी आ, आके मिल जाए तो उसे क्या बोलेंगे? ट्रिब्यूटरी। क्या बोलेंगे? ट्रिब्यूट। ट्रिब्यूट कहते हैं ना अपना योगदान देना, तो वो नदियां अपना योगदान देती है, अपना पानी उसमें मिलती है, ट्रिब्यूटरी, ट्रिब्यूटरी।
हिंदी में उसको सहायक नदी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है stealing from the writings of others. देखिए साहित्यिक चोरी, अगर कोई किसी ने बुक लिखा, किसी राइटर ने बुक लिखा, ठीक है, और कोई और राइटर क्या करे कि अपनी बुक लिख रहा है, जैसे इंग्लिश ग्रामर की किसी ने कोई किताब लिखी, अब कोई और आदमी लिखना चाह रहा है इंग्लिश ग्रामर की किताब, लेकिन उसी में से लाइन चुरा चुरा के अपने बुक में डाल दे, तो उसे क्या बोलेंगे? ये चोरी हो गई। लेकिन किस तरह की चोरी? सामान की चोरी नहीं हुई, ये रिटर्न फॉर्म्स राइटिंग्स की चोरी हुई, तो उसको क्या बोलते हैं? प्लेगियरिज्म। क्या बोलते हैं? Play P L A giarism, G I A R I S M, plagiarism. साहित्यिक चोरी, साहित्य से रिलेटेड चोरी है तो इसको बोलेंगे प्लेगियरिज्म, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है statement that is obviously true, कोई वैसी उक्ति जो एकदम सही है, बिल्कुल सही है, उसको क्या बोलते हैं? सामान्य उक्ति, यानी सामान्य उक्ति, सामान्य जो उक्ति है, सामान्य जो स्टेटमेंट है, प्लेटिट्यूड, क्या बोलेंगे? P L A play T T I T U D E, platitude, मतलब जो वैसा स्टेटमेंट जो एकदम सही है, ठीक है। नेक्स्ट है that which can be easily believed, वैसी चीज़ें जिस पे आसानी से भरोसा किया जा सकता है, है ना, उसको क्या बोलते हैं? Credible, C R E D I B L E, credible. Credible का मतलब विश्वसनीय, हाँ विश्वसनीय चीज़ें हैं। जैसे अगर मैं कह दूँ कि मैंने आज चौदह फीट का लॉन्ग जंप मारा, है ना, चौदह फीट मैं जंप कर गया, तो ठीक है, ये विश्वास करने वाली चीज़ें हैं, क्योंकि हमसे ज़्यादा भी कूदने वाले बहुत सारे लोग हैं, तो ये विश्वास वाली चीज़ है। इसी का अपोजिट वर्ड होता है, इसी में अगर आप I N add कर देते हैं, I N C R E D I B L E, incredible हो जाता है, नहीं कहते इनक्रेडिबल, तो हो जाता है हिंदी में भी अविश्वसनीय हो जाता है। देखिए इंग्लिश ग्रामर हिंदी ग्रामर साथ साथ चलेगा, स्मार्ट स्टडी करनी है ना, तभी सफलता मिलेगी। अविश्वसनीय, इसमें अ जोड़ दीजिए, इसमें इन जोड़ दीजिए, मतलब अविश्वसनीय हो जाएगा। अगर मैं कह दूं कि मैंने पचास फीट लॉन्ग जंप मारा, तो ये अविश्वसनीय बात हो जाएगी, भरोसा ही नहीं करेगा कोई, ठीक है। नेक्स्ट है that which can not be put out of extinguished, यानी वैसी चीज़ें जिसे मतलब बुझाया ना जा सके, बचाया ना जा सके आग से, यानी वो जल ही जाएंगी, आग से उसको बचाया नहीं जा सकता, है ना, आग उसका शांत नहीं किया जा सकता, आग को बुझाया नहीं जा सकता, उसको क्या बोलते हैं? इनएक्सटिंग्विशेबल, जिसे बुझाया नहीं जा सकता, इनएक्सटिंग्विशेबल। देखिए इतनी लंबी स्पेलिंग है, अब बहुत लोगों को दिक्कत क्या होती है कि स्पेलिंग मिस्टेक ज़्यादा करते हैं, तो उसका तरीका क्या है कि आप वर्ड को दो तीन भाग में तोड़ लीजिए, ब्रेक कर दीजिए वर्ड को, है ना। अब जैसे जैसे वैसे बोलते हैं वैसे इन एक्सटिन ग्यूस एबल, देखिए इन फिर extin, E X T I N, extin लिख देंगे, extin guish, G U I S H, guish हो गया, able, A B L E, सबको ऐड कर दीजिए, इन एक्सटिंग्विशेबल हो गया।
हिंदी में भी ऐसे ही है, इंग्लिश में भी ऐसे ही है। वर्ड को ब्रेक करके आप बोल बोल के लिखेंगे स्पेलिंग उसका, एग्जाम में है तो मन ही मन बोल के लिखिए, आपका मोस्ट ऑफ द स्पेलिंग सही हो जाएगा। याद रखने का ये तरीका, ठीक है। तो इनएक्सटिंग्विशेबल जिसको बुझाया ना जा सके। फिर नेक्स्ट है that which can not be satisfied, वैसी चीज़ें जिसको सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, है ना, मतलब उसको आ, क्या कहते हैं, संतुष्ट नहीं किया जा सकता, तो क्या बोलेंगे उसके लिए, वैसा है इनसैटिएबल, अतृप्त। जैसे कह सकते हैं ना कि अ, अतृप्त लालच, लालच क्या अतृप्त किसी की होती है, मतलब लालच तो ऑब्वियसली ये है कि अतृप्त ही है, तो इनसैटिएबल ग्रीड कह सकते हैं उसको, कि वैसी, वैसा ग्रीड जो कभी मतलब उसको सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, ख़त्म नहीं किया जा सकता, जितना मिलेगा और चाहेगा आदमी। तो that which can not be satisfied, insatiable. Next है that which can not be erased और रिमूव्ड, वैसी चीज़ें जिसको मिटाया नहीं जा सकता, है ना, जैसे कुछ लिख दिया मिटा दिया, या हटाया नहीं जा सकता वहाँ से, ठीक है, उसको बोलते हैं इनडेलिबल। आई एन, देखिए in deli, D E L I, indelible, B L E, indelible. अमिट, जैसे नहीं कहते अमिट छाप छोड़ दिया, उसने अपने प्रभाव से अमिट छाप छोड़ दिया, तो अमिट यानी वो कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता। जैसे महाराणा प्रताप, चंद्रशेखर आज़ाद, इन्होंने जो किया है वो अमिट है, मिटाया नहीं जा सकता उनके योगदानों को, देश के प्रति जिनका उनका जो योगदान रहा है, भगत सिंह का, है ना, इन लोगों का, तो इनडेलिबल है, है ना, इनडेलिबल। नेक्स्ट है that which can easily be curved without breaking, है ना, अगर कोई चीज़ को हम मोड़ सकें लेकिन वो टूटे नहीं, जैसे सूखी लकड़ी है, सूखी लकड़ी को आप जैसे ही बेंड करना चाहेंगे वो लकड़ी आवाज़ आएगी फटकी और टूट जाएगी। लेकिन वहीं एक वायर है अल्युमिनियम का, तो आप अल्युमिनियम के वायर को जैसे मन ऐसे घुमा के बेंड कर दीजिए, ऐसे घुमा दीजिए, बेंड कर दीजिए, लेकिन ये टूटा नहीं टूटा, मुड़ भी गया। तो वैसी चीज़ें जिसको आसानी से हम कर्व कर सकें और वो टूटे भी ना, उसको क्या बोलते हैं, फ्लेक्सिबल, लचीला। ऐसे ही कहा जाता है ना, आपको फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन रखनी चाहिए। फ्लेक्सिबल आप जितने रहेंगे ना उतने आप यंग रहेंगे, उतने आप एनर्जेटिक रहेंगे, है ना। इसलिए लोग वो करते हैं, स्ट्रेचिंग वगैरह करते हैं रनिंग से पहले, ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहे, फ्लेक्सिबल। मार्शल आर्ट्स वगैरह वाले जो खिलाड़ी हैं वो काफ़ी फ्लेक्सिबल होते हैं, तो जिसे घुमाया जा सके लेकिन टूटे नहीं, फ्लेक्सिबल। अगला है that which can not be corrupted, यानी वैसी, वैसे, जो वैसी चीज़ जिसको वैसे लोग जो उनको भ्रष्ट नहीं किया जा सकता, है ना। बहुत ईमानदार, कोई बहुत ज़्यादा ईमानदार है जिसको कितना भी घूस दे दो, सर पैसा लेके काम कर दो, नहीं करेगा, नहीं मैं जो कह दिया वो कह दिया, जो सही है मैं वही करूँगा, ऐसे ईमानदार अफसर होते हैं। तो उनको क्या बोलते हैं, इनकरप्टिबल, यानी इसे बेईमान नहीं बनाया जा सकता, वो ईमानदार है भाई। इनकरप्टिबल, देखिए करप्ट भ्रष्ट, इन मतलब जो भ्रष्ट नहीं है, तो जो भ्रष्ट नहीं है वो कौन है, ईमानदार है, ठीक है, इनकरप्टिबल। और इसी का उल्टा क्या हो जाएगा? करप्टिबल हो जाएगा। इनको आप हटा दीजिए, हिंदी में ईमानदार का बेईमान हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है to escape from hard realities. देखिए जो एकदम हार्ड रियलिटी का मतलब क्या है, जो काफ़ी कड़वा सत्य है उससे बच के निकलना, भागना, मुंह मोड़ लेना, कि जैसे आपको मालूम ही ना हो। जैसे कोई घटना घटी, उस पर कोई नेता अगर कह दे कि नहीं मुझे तो मालूम ही नहीं, पता नहीं क्या हो रहा है, मैं उसको देखना नहीं चाहता, मतलब वो भाग रहा है, रियलिटी है लेकिन उससे मुंह मोड़ के भाग रहा है। तो इस तरह के जो रियलिटी को देख के भी भागना, उसको क्या बोलते हैं? स्कैपिज्म। देखिए एक वर्ड है स्केप होता है, E S C A P E, escape. Escape का मतलब होता है बच निकलना, भागना, है ना, किसी चीज़ से बच के निकल जाना, जैसे तैसे स्केप, भीड़ से बच के निकलना, है ना। तो स्कैपिज्म, तो इसी को क्या बोलते हैं? पलायनवाद। क्या बोलते हैं? पलायनवाद। पलायन करना, एक जगह से दूसरी जगह जाना, तो वही है बच के निकलना, इसी को क्या बोलेंगे? स्कैपिज्म। यानी जब कोई हार्ड रियलिटी से मुंह मोड़ना तो उसको क्या बोलेंगे? स्कैपिज्म। नेक्स्ट है the system which is observe to do progress और रिफॉर्म, यानी वैसा सिस्टम, वैसी व्यवस्था जिसमें ऐसा अनुमान किया जाए, है ना, या ऐसा ऑब्जर्व क्या कहते हैं, अवलोकन किया जाए कि प्रगति होगा, रिफॉर्म होगा, सुधार होगा, है ना। प्रोग्रेस का प्रगति होता है, ध्यान रखिए साथ साथ, और रिफॉर्म का होता है सुधार। यही सब वर्ड आपके ट्रांसलेशन में काम आएंगे। तो ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ही सिर्फ इतना ही मत देखिए, काफ़ी ब्रॉड सेंस है इसका, सीखने से आपका ट्रांसलेशन भी अच्छा होगा, ऐसे में भी यूज़ कर पाएंगे, है ना, एंटोसिनोनिम्स में भी आपके काम आ जाएगा, बहुत तरह के यूज़ है। तो इसको क्या बोलते हैं? वैसे सिस्टम जिससे प्रोग्रेस या रिफॉर्म की आशा की जाए, रिफॉर्मिज्म कहलाता है। रिफॉर्म, रिफॉर्म मतलब सुधार, रिफॉर्मिज्म, ठीक है, सुधारवाद, उसको क्या बोलते हैं? सुधारवाद। रिफॉर्म से सुधार हो गया, I S M ism लग गया तो वाद, सुधारवाद। नेक्स्ट है temple dedicated to all gods. देखिए वैसा मंदिर जिसमें सभी गॉड हों। मंदिर एक है, जैसे कहते हैं ना कि ये कृष्ण जी के मंदिर जा रहे हैं, मथुरा जा रहे हैं, अयोध्या जा रहे हैं राम जी के मंदिर में, है ना। लेकिन एक ऐसा टेम्पल हो जिसमें सभी भगवान हों, है ना, जितने भगवान को आप जान रहे हैं सब भगवान का वहाँ पूजा होता हो, सब धर्म के लोग कि मतलब सब भगवान वहाँ जाके पूजा कर सके, सभी धर्म के लोग वहाँ जाके कर सके पूजा, तो उसको बोलते हैं पैंथियोन। क्या बोलते हैं? Pantheon, P A N pan, T H E O N, pantheon, यानी सर्वेश्वर मंदिर। सर्वेश्वर का क्या हो जाएगा? देखिए तोड़ के देखिए इसको, सर्व धन ईश्वर, सर्व ईश्वर, यानी सभी के ईश्वर उस मंदिर में हैं, उसको बोलते हैं सर्वेश्वर मंदिर। जैसे ये कॉमन प्लेस खासकर यहाँ पे आपके होता है, जैसे आर्मी वगैरह का कैंटोनमेंट एरिया जैसे होगा जहाँ पे आर्मी लोग रहते हैं, तो वहाँ पे कोई देखिए किसी खास धर्म का वो नहीं है, तो एक सर्वेश्वर मंदिर होता है कि जहाँ पे सभी धर्म के आ, मतलब वहाँ पे एक तरह से गॉड रखे जाते हैं।
ताकि, क्योंकि आर्मी में तो भाई किसी भी धर्म के लोग हो सकते हैं, तो वहाँ पे जाके पूजा पाठ कर सकें, ठीक है, सर्वेश्वर मंदिर। फिर नेक्स्ट है talk that brings bad reputation to somebody, वैसी बातें जो किसी को रेपुटेशन, उसकी इज्जत, उसकी जो क्या कहते हैं प्रतिष्ठा, रेपुटेशन का प्रतिष्ठा है ना, प्रतिष्ठा, ठीक है, प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाए, वैसी बातें जो किसी की प्रतिष्ठा को खराब पहुंचाए, नुकसान पहुंचाए, उसको बोलते हैं बदनामी, scandal, S C A N D A L, scandal, ठीक है। स्कैंडल का मतलब होता है बदनामी, नहीं कहते कि बदनामी हो गई, यानी कुछ ऐसी बातें हो गई जिससे हमारी इज्जत खराब हो गई, तो बदनामी, स्कैंडल। नेक्स्ट है, आराम से देखते चलिए, फिर वीडियो को आप दोबारा देख सकते हैं रिवीजन करने के लिए। द स्टडी ऑफ पॉपुलेशन, ये अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में, ढेर सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। The study of population, population का मतलब होता है जनसंख्या। तो जनसंख्या के बारे में अगर हम पढ़ रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं? डे-, डेमोग्राफी। क्या बोलते हैं? डेमो, डेमो और फिर ग्राफी। देखिए ग्राफी से एक रिलेटेड वर्ड और था ना, ओशनोग्राफी था। सबसे पहला वर्ड हमारा आज का क्या था? ओशनोग्राफी। ओशन से रिलेटेड स्टडी कर रहे हैं, ओशनोग्राफी हो गया। जनसंख्या से रिलेटेड अगर स्टडी कर रहे हैं तो डेमोग्राफी। जनसांख्यिकी, ध्यान रखिएगा कैसे लिखा है, जनसांख्यिकी, जन यानी लोगों की संख्या के बारे में स्टडी करना, डेमोग्राफी। नेक्स्ट है हमारा the study of physical phenomenon of lakes, यानी लेक्स झील है, उसके बारे में अगर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेक्स के बारे में पढ़ रहे हैं तो उसके स्टडी कर रहे हैं तो लिम्नोलॉजी, क्या बोलते हैं इसको? Limnology, L O G Y, limnology. देखिए मैं लिख के क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि आपको बोल के और लिख के इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको स्पेलिंग भी क्लियर रहे। Limno, L I M N O, limno, L O G Y, limnology, सरोवर विज्ञान, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, लिम्नोलॉजी को? सरोवर विज्ञान। नेक्स्ट है स्प्रेडिंग बाय इन्फेक्शन, कोई चीज़ अगर फैल के मतलब फैले, है ना, एक से दूसरे जगह इन्फेक्शन हो जाए, फैले, जैसे कोरोना वायरस था, तो उसको क्या बोलते हैं? वैसा डिजीज जो एक से दूसरे में फैले, तो उसको बोलते हैं इन्फेक्शस डिजीज। तो वैसी चीज़ें जो एक से दूसरे में ट्रांसफ़र हो सके, फैल जाए, उसको बोलते हैं इन्फेक्शस, संक्रामक। जैसे कोरोना हमारा क्या था, एक संक्रामक बीमारी था, इन्फेक्शस, है ना, संक्रामक। स्पेशलिस्ट, नेक्स्ट है स्पेशलिस्ट इन मेंटल और इमोशनल डिस्टर्बेंस, यानी वैसे लोग जो स्पेशलिस्ट हैं, विशेषज्ञ हैं, किसी को अगर मानसिक रूप से उलझन है, परेशान है, इमोशनल रूप से डिस्टर्ब, डिस्टर्ब है, तो उसकी जो, उसका जो देख रेख करे, उसके ठीक, उसको ठीक करने में जो स्पेशलिस्ट हैं उनको क्या बोलेंगे? साइकियाट्रिस्ट। देखिए इसका स्पेलिंग बहुत अजीब है, ध्यान रखिएगा। इसको बोलते हैं मनोरोग विशेषज्ञ, है ना, मनोरोग यानी मन का किसी को रोग है, इमोशनल संबंधी डिस्टर्ब है, कि कोई एग्जाम में फेल कर गया है, डिप्रेशन में चला गया है, है ना। कोरोना में काफ़ी लोग अवसाद में, डिप्रेशन का क्या होता है? अवसाद, है ना, काफ़ी लोग अवसाद में चले गए, डिप्रेशन में चले गए, तो मनोरोग विशेषज्ञ के पास मिलना चाहिए, ठीक होता है। या किसी को बहुत टेंशन है, बहुत ज़्यादा सोचता है, ओवर थिंकिंग करता है, उनको भी ये, उनके लिए स्पेशलिस्ट होते हैं। और स्पेलिंग इसका देखिए, P S Y C H I A T R I S T, psychiatrist. इसमें देखिए पी साइलेंट होता है, साई एस वाई की A C H I A trist T R I S T, psychiatrist. देखिए कुछ ऐसे स्पेलिंग है ना, इसको ध्यान से याद करके रखिए। मनोरोग विशेषज्ञ। और पढ़ाई एकदम तसल्ली से करिए, जल्दबाजी में नहीं। जो भी पढ़िए अच्छा पढ़िए, रोज पढ़िए। Speak in very low tone, अगर कोई बात फुसफुसा के कहे एकदम धीरे से, अगर मैं ये बात कहूँ, है ना, काफ़ी ज़्यादा लो टोन में। जैसे क्लास में अगर पहले क्लास चलती थी, जब हम लोग स्कूल जाते थे, तो आपस में अगर बात करना है तो बच्चे कैसे बात करते हैं, फुस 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 करके बात कर लेते हैं लो टोन में काफ़ी, तो उसको क्या बोलते हैं, whisper, W H I whis, whisper, है ना, विस्पर, फुसफुसाना, बुदबुदाना, फुसफुसाना इसी का है, ठीक है। नेक्स्ट है समथिंग दैट इज हिडन, वैसा जो चीज़ छिपा हुआ है, है ना, कुछ बातें जो सामने नहीं प्रकट हो रही हैं, सच नहीं बताया जा रहा, वो पीछे छिपा हुआ है, तो उसको बोलते हैं मिस्ट्री, रहस्य। जैसे नेताजी सुभाष चंद्र की मौत कैसी हुई अभी तक रहस्य है, है ना, कि वो प्लेन क्रैश से हुई या कैसे हुई, तो मिस्ट्री है ये, रहस्य है ना, जिसको अभी तक नहीं पता चल पाया उसका कारण, छिपा हुआ है, something that is hidden, whisper. लगभग 25 वर्ड हम रोज करते हैं। आगे देखिए, मिस्ट्री हो गया रहस्य। Something that foretells the coming of something, वैसी चीज़ें जो आने वाले समय में क्या होने वाला है वो बताए आपको, है ना, आगे क्या होने वाला है वो फॉरटेल करे, भविष्यवाणी कर दे, तो उसको बोलते हैं harbinger, H A R B I N, harbin G E R, harbinger, पथ प्रदर्शक, है ना। किसी को कहते हैं ना आप हमारे पथ प्रदर्शक बन जाओ, आगे आप कैसे कैसे बताओ कि आपके आगे क्या करना है, आगे कैसे सही रहेगा, क्या लेंगे सब्जेक्ट जो आगे हमको सही मिले, TRANSLATOR के एग्जाम्स में दिक्कत ना हो, है ना। तो पथ प्रदर्शक जो आने वाली बातों को बताए, हार्बिंगर, पथ प्रदर्शक। Soldiers on big guns mounted on wheels, देखिए वैसी चलने वाली गाड़ी जिसमें बड़े बड़े गन लगे हों। तोप देखा है, लड़ाई जब युद्ध होती है, कारगिल का युद्ध का देखा होगा मूवी, ऐसे यहाँ नीचे चक्के लगे होते हैं और इस पर एक बड़ा सा ऐसे गन लगा होता है, इसको घुमा के फायर किया जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, उसमें सोल्जर जो बैठे होते हैं उसके अंदर, आर्टिलरी, है ना, क्या बोलते हैं, तोप चलाने वाला सैनिक, तोप खाना।
जो तोप चलाने वाला सैनिक होता है या तोपखाना होता है, उस सबको क्या बोलते हैं? Artillery. A R T I double L E R Y, artillery. देखिए नेक्स्ट है so deep that bottom can not be reached. इतना कोई कुछ अगर गहरा है बहुत, जैसे समुद्र अथाह है, अगाध है, इतना गहरा जिसका बॉटम यानी नीचे पहुंच ना पाया जा सके, है ना, तो उसको क्या बोलेंगे? अनफैदमेबल, अथाह, अगाध। जैसे समुद्र की गहराई अथाह अगाध कही जाती है, क्योंकि ऐसा नहीं कि उसका बॉटम नहीं है, है लेकिन बहुत ज़्यादा गहरा है, तो उसका क्या बोलेंगे? अनफैदमेबल। देखिए U N un fathom, F A T H O M fathom, able A B L E, unfathomable, ठीक है, अथाह अगाध। A small shop that sells fashionable clothes, यानी वैसा शॉप देखते होंगे गिफ्ट का शॉप होता है, या जिसमें क्लॉथ्स भी बिकते हैं, कॉस्मेटिक आइटम्स भी बिकते हैं, है ना, महिलाओं के लिए चूड़ियाँ भी बिकती हैं, है ना, कॉस्मेटिक आइटम्स, क्रीम वगैरह बिकती हैं, फेस वॉश वगैरह बिकता रहता है। वैसे शॉप को क्या बोलते हैं? Boutique, B O U T I Q U E, boutique, B O U T I Q U E, दुकान, ठीक है। और लास्ट है आज का वर्ड हमारा सिमलेसली र्यूड, यानी काफ़ी एकदम मतलब नहीं कहते हैं कि बेशर्म आदमी कोई अगर है, है ना, काफ़ी ढीठ है, कुछ भी कह रहे हैं सुन नहीं रहा है, हंस रहा है दांत दिखा दिखा के किसी भी बात पे, है ना, अगर कोई उसने गलत भी किया फिर भी अगर उसको डांटा भी जा रहा है फिर भी हंस रहा है, तो ऐसे को क्या बोलते हैं? Impudent, impudent, I M M P U impu D E N T, impudent, निर्लज, ढीठ, इसको क्या बोलेंगे? निर्लज, ढीठ। तो आज का वर्ड यही था, ये पूरे वर्ड्स आप रिवाइज करिए, पहले का जो वर्ड है वो भी आप रिवाइज करिए, अगर आपने देखा है वीडियो, नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। और जिन्होंने देखा है, मैं एक पूछ रहा हूँ उसका पूरा लाइन बताइएगा कि ये वर्ड किसके लिए यूज़ किया जाता है, पूरा लाइन आपको लिखना है। एक आपको लिखना है C A N I N E, canine, ये फर्स्ट नंबर पे, इसका पूरा लाइन कैनाइन को इलेबोरेट करिए आप, कैनाइन किसको कहते हैं, ठीक है। और दूसरा है आप बताइएगा intangible, I N T A N G I B L E, पिछले वीडियो में मैंने बता रखा है। तो कैनाइन और इंटेंजिबल के बारे में आप बताइए क्या जानते हैं कमेंट में, ठीक है। और अगर आपके कोई क्वेरीज है, कुछ पूछना चाह रहे हैं या कुछ सलाह देना चाह रहे हैं, है ना, तो वो भी स्वागत है आपका, कमेंट का रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, Learners Fellow नाम से है, वहाँ पे ये पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। और भी प्लेलिस्ट में जाके वीडियो हैं, एंटोनिम सिनोनिम सबके वीडियो हैं, वो आप देख सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें, लाइक करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों को शेयर करें ताकि आपके साथ साथ उनका ही भला हो, क्योंकि यही अगर अकेले का चाहेंगे तो फिर क्या है, वो स्वार्थी हो जाएगा आदमी, है ना। सबकी भलाई करनी चाहिए।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर थैंक्स फॉर वॉचिंग, आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही कंटिन्यूटी में वीडियो आते रहेंगे, आप देखते रहिए, जुड़े रहिए, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पर डे एक वीडियो आप देखते रहिए ना एंटोनिम्स का, पर डे एक वीडियो सिनोनिम्स का देख लीजिए, पंद्रह बीस मिनट का समय निकाल के, है ना, और तसल्ली से उसको पर डे कंप्लीट करते चलिए, आराम से तैयारी होगी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।